नमस्ते बच्चों, आज का हमारा पाठ बहुत खूबसूरत है। खूबसूरत बोले तो बहुत कुछ सिखाने वाला है। खूबसूरती केवल दिखने में नहीं होती, बल्कि समझने में भी होती है। आज के हमारे पाठ का नाम है ईमानदारी। ईमानदारी एक ऐसा गुण जो दुनिया में हमें शीर्ष स्थान पर पहुंचा सकता है। ईमानदारी का परिचय हम सभी को देना चाहिए, तभी हम दूसरों का दिल जीत सकते हैं। सदैव ईमानदारी के लिए हमें प्रेरित रहना चाहिए। राष्ट्रपिता महात्मा गांधी, हमारे पूर्व प्रधानमंत्री लाल बहादुर शास्त्री अपनी सच्चरित्रता और अपनी ईमानदारी के कारण ही पूरे संसार में प्रसिद्ध है। तो बच्चों पढ़ते हैं आज की कहानी। मई की दोपहरी थी, मतलब मई का महीना चल रहा था और दोपहर का वक्त था। जोरदार गर्मी पड़ रही थी। तभी गली में मटका कुल्फी बेचने वाले की आवाज सुनाई दी। आप भी इंतजार करते हैं ना गली में जब कोई आइसक्रीम देने आता है, उसकी घंटी की टन-टन सुनने का इंतजार आपको रहता है। झटपट आसपास के घरों के दरवाजे खुलने लगे। थोड़ी ही देर में कुल्फी वाले के पास बच्चों की भीड़ लग गई। नरेश वहां से कुल्फी लेकर घर आया तो बहुत प्रसन्न था। ऐसी गर्मी में ठंडी मीठी कुल्फी मिलने की जितनी खुशी थी, उससे भी बढ़कर उसे एक खुशी और थी। <laughs> वे भला क्या? बात ये हुई कि नरेश ने कुल्फी वाले से पाँच रुपए की कुल्फी ली और उसे दस रुपए दिए। कुल्फी वाले ने भूल से नरेश को दस रुपए ही लौटा दिए और कुल्फी दे दी मुफ्त में। नरेश ने सब कुछ जानते हुए भी वे दस रुपए चुपचाप अपनी जेब में रख लिए और फिर मन ही मन प्रसन्न होता हुआ अपने घर चला आया। आप जानते हैं, ऐसा अनेक बार हो जाता है। यदि दुकान पर अधिक भीड़ हो तो ऐसी गलती की आशंका और भी अधिक बढ़ जाती है। सोचो, क्या नरेश का ये काम उचित था? मतलब जब हम दुकान पर सामान लेने जाते हैं ना बच्चों, तो कई बार बहुत भीड़ होती है और उस भीड़ को सामान देने की हड़बड़ाहट में दुकानदार गलती से हमारे दिए हुए पैसे ही हमें लौटा देता है, या कई बार कम पैसों के बदले ज़्यादा पैसे लौटा देता है। आशंका मतलब ऐसी गलती होने की संभावना। तो क्या ये ठीक था जो नरेश ने किया था? नहीं ना। सचमुच नरेश ने छोटे से लोभ में फंसकर बेईमानी कर डाली। नरेश का कर्तव्य था कि वह कुल्फी वाले को उसकी गलती बताता और उसके पैसे लौटा देता, तब वह एक ईमानदार बालक कहलाता। ईमानदार रहने पर उसके अपने मन को भी बड़ी प्रसन्नता होती। बच्चों, ये दो मिनट की खुशी थी कि उसके पास उसके पाँच रुपए वापस आ गए थे, परंतु कभी ना कभी हमारा मन स्वयं हमें धिक्कारता है कि हमने बेईमानी की, हमने झूठ बोला।
कुछ स्वार्थी लोग खाने पीने में बेईमानी को बुराई नहीं मानते। स्वार्थी मतलब लालची, जो दूसरों के बारे में न सोचकर केवल अपने ही बारे में सोचते हैं, ऐसे लोग। लेकिन यह अनुचित है। अनुचित का मतलब बच्चों गलत है। एक छोटी सी बेईमानी ही आगे बढ़कर बड़े अपराध का रास्ता खोलती है, इसलिए ऐसी छोटी भूल भी मत करो। बड़ा अपराध, जो लोग चोर बन जाते हैं, जालसाज बन जाते हैं, वो बचपन में ऐसी ही गलतियां करते हैं बच्चों। और यदि एक बार उनकी गलती पर उन्हें रोका नहीं गया, टोका नहीं गया, तो वो फिर उनकी आदत बन जाती है और ऐसे छोटी-छोटी बेईमानी करते करते एक दिन वो बहुत बड़े चोर बन जाते हैं। कभी-कभी हम दूसरों की कोई वस्तु मांग लेते हैं और उसे लौटाने में देरी हो जाती है। अब यदि उस वस्तु का स्वामी हमसे न मांगे तो हम प्रायः उसे लौटाने का कष्ट भी नहीं करते। हमारा यह व्यवहार उचित नहीं कहा जाएगा, मतलब ये व्यवहार हमारा सही नहीं होगा बच्चों, क्योंकि चीज़ मांगकर हम लाए थे तो ये हमारा फर्ज बनता है कि हम समय पर उस चीज़ को वापस लौटाएं। भूल तो किसी के साथ भी हो सकती है। हम किसी की भी कोई वस्तु लौटाना भूल जाएं तो याद आने पर उसे तुरंत लौटा देना चाहिए। साथ ही विलंब के लिए क्षमा याचना भी करनी चाहिए। सच में बच्चों, सॉरी बोलना चाहिए कि इतने दिन हो गए, हम आपकी ये चीज़ देना भूल गए थे। कई बार हम किसी से ज़रूरत पड़ने पर स्कूल में या अपने दोस्तों से कुछ पैसे उधार ले लेते हैं और फिर हम उसे भूल जाते हैं, और जिससे हम पैसे लेते हैं वो भी शर्म के मारे हमसे कुछ नहीं कहता। लेकिन बच्चों, ये गलत है। जो चीज़ हमने जिससे ली है हमें उसे वापस लौटानी ही चाहिए। ईमानदारी रुपए पैसे या वस्तुओं की ही नहीं होती, इसका क्षेत्र व्यापक है बच्चों, मतलब ये बहुत बड़े क्षेत्र में फैली हुई है। आप विद्यार्थी हैं, आपको ईमानदारी से पढ़ने की आवश्यकता है। कुछ विद्यार्थी पढ़ते नहीं बल्कि पढ़ने का नाटक करते हैं। पढ़ते समय उनका मन इधर-उधर भटकता रहता है। वे अपने माता-पिता और अध्यापक को धोखा दे रहे हैं। वे अपनी पढ़ाई के प्रति भी ईमानदार नहीं होते हैं। और जो विद्यार्थी परीक्षा में नकल करके उत्तीर्ण होने का प्रयत्न करते हैं उन्हें भला कौन ईमानदार कह सकता है। ऐसी झूठी पढ़ाई और नकली परीक्षा से क्या लाभ? करते हैं ना बच्चों आप लोग, किताब खोलकर कुछ और सोचने लगते हैं और कई बच्चे तो किताब खोलकर उसके बीच में कॉमिक रखकर पढ़ रहे होते हैं और उधर टीचर पढ़ा रही है और इधर बच्चे कॉमिक पढ़ रहे हैं। और आजकल तो घर में बच्चे क्या करते हैं, किताब खोलते हैं, बीच में मोबाइल रखते हैं और कोई ना कोई गेम खेल रहे होते हैं। बच्चों, ये आपका अपने आप से भी धोखा है और अपने माता-पिता को भी धोखा देना ही है। आपका काम है ईमानदारी से पढ़ें, परीक्षा दें और पास हों। नकल करने से आपको तो ज्ञान प्राप्त नहीं हुआ ना बच्चों, चाहे कितने भी अच्छे नंबर आ जाएं, पर आपका अनुभव जो है वो अधूरा ही रहता है।
सोचो, नकल करके परीक्षा उत्तीर्ण करने वाला बालक बड़ा होकर यदि किसी तरह अध्यापक बन भी गया तो वो विद्यार्थियों को कैसे पढ़ाएगा जब उसे ही कुछ नहीं आता। नकल करके अगर कोई व्यक्ति डॉक्टर बन गया तो वो मरीजों का इलाज कैसे करेगा, क्योंकि उसने तो कुछ सीखा ही नहीं, है ना। यदि ऐसा अज्ञानी व्यक्ति चालाकी और बेईमानी से डॉक्टर बन गया तो वह मरीजों को तो बेमौत मार ही डालेगा। यदि कहीं धोखाधड़ी करके वह इंजीनियर बना तो उसके बनाए हुए भवनों और पुलों का प्रयोग करने वालों की तो जान सदा जोखिम में ही रहेगी। इसलिए ये आवश्यक है कि आप ईमानदारी से पढ़ें और योग्य बने, परीक्षा में पूरी ईमानदारी बरतें, तब आपको भावी जीवन में कोई कठिनाई नहीं आएगी। भावी जीवन मतलब भविष्य में जब आप कुछ करने लायक बन जाएंगे तब आप किसी भी कठिनाई पर विजय प्राप्त कर सकते हैं। यदि महापुरुषों के जीवन पर ध्यान दें तो उनमें भी ईमानदारी का गुण देखने को मिलेगा। आपने पढ़ा होगा कि गांधी जी ने बचपन में अध्यापक के कहने पर भी पास बैठे हुए बच्चे की कॉपी में देखकर अपना गलत शब्द ठीक नहीं किया था। उनका सारा जीवन ईमानदारी में रहकर ही बीता। हमारे स्वर्गीय प्रधानमंत्री लाल बहादुर शास्त्री जी की ईमानदारी का सब लोग आज भी उदाहरण देते हैं। उन्होंने अपने पद का जीवन भर न तो अपने लिए ही और न ही अपने परिवार के लिए अनुचित लाभ उठाया। इसी प्रकार बार-बार मंत्री पद पर रहकर भी गुलजारी लाल नंदा जीवन भर किराए के मकान में रहे। ऐसे अनेक उदाहरण हैं बच्चों जो हमें सिखाते हैं कि हमें हमेशा ईमानदारी का जीवन जीना चाहिए। और ये तो हमारे कितने बड़े-बड़े महापुरुष हैं जिन्होंने अपने जीवन भर सदा ईमानदारी से काम किया। आप जानते हैं कि ईमानदार व्यक्ति का सभी सम्मान करते हैं, बेईमान व्यक्ति सबकी नजरों में गिर जाता है, कोई उसका मन से सम्मान नहीं करता, वह सबका विश्वास भी खो बैठता है। दिल कभी गलत सलाह नहीं देता। अपने दिल की आवाज सुनिए और ईमानदार बनिए। सच में बच्चों, आज हमने किताब में जितने भी महापुरुषों के नाम पढ़े, आज उनका नाम हम क्यों पढ़ रहे हैं? क्योंकि उन्होंने अपने जीवन भर ईमानदारी से काम किया। अगर वो एक बार भी बेईमानी करते तो शायद उनका नाम किसी भी पुस्तक में नहीं होता। अगर आप चाहते हैं कि लोग जीवन में आपको भी याद रखें, आपकी भी मिसाल दें, तो सच्चे बनिए, ईमानदार बनिए।